नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज संविधान दिवस है। इकहत्तर साल पहले आज ही के दिन बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने संविधान को देश को सौंपा था और उसके बाद 26 जनवरी से वह लागू हुआ। आज देश के कोने-कोने में और ख़ास तौर से उत्तर भारत में सड़कों पर संविधान को बचाने वाले लोग निकले। ये तमाम मेहनत कश हैं, देश के अन्नदाता हैं, वे तमाम लोग हैं जो देश के संविधान की बुनियादी चीज़ों की मांग कर रहे हैं और शायद इन्हीं की बदौलत आज तक संविधान जिंदा है। और दूसरी तरफ खड़े हैं इन पर पानी बरसाने वाले लोग, लाठी बरसाने वाले लोग, इन्हें देश की राजधानी पहुंचने से रोकने वाली तमाम सरकारें जिसके सिरमौर हैं प्रधानमंत्री narendra modi. और आप देखिए जो नज़ारा इस समय देश में नजर आ रहा है वह शायद इस समय की सबसे बड़ी तस्वीर है, जहां देश का अन्नदाता, देश की चक्की को चलाने वाला मजदूर सड़क पर उतरकर संविधान के तहत अपने अधिकारों की मांग करना चाहता है और सरकारें सिरे से इनकार कर रही हैं। सबसे पहले आइए बात करते हैं कि संविधान किस तरह से खतरे में है, क्योंकि आज शायद सबसे ज्यादा जरूरी है याद करना कि किन-किन चीजों पर देश की जनता, देश के नागरिक संघर्ष कर रहे हैं। सबसे पहले जो बुनियादी अधिकार और खास तौर से आर्टिकल 19 है, जिसके तहत संविधान आपको और हमको इकट्ठा होने, विरोध प्रदर्शन करने, असेंबल होने, अपनी बात सत्ता संस्थानों तक पहुंचाने का अधिकार देता है। और देखिए, जब इसका उपयोग करने के लिए देश के अन्नदाता, देश के मजदूर तमाम जगहों से बड़े पैमाने पर दिल्ली कूच का अपना पूर्व घोषित कार्यक्रम करने के लिए सड़कों पर उतरे, उत्तर भारत की कड़कड़ाती ठंड को झेलते हुए उतरे, उस समय देश की जो पूरी की पूरी राजधानी है उसे किस तरह से पुलिस प्रशासन ने घेर लिया, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे वो दिल्ली के तमाम बॉर्डर्स हों, उत्तर प्रदेश के तमाम बॉर्डर्स हों, हर जगह पुलिस मुस्तैद थी कि अनाज उगाने वाला अपना दुख दर्द देश के सत्ता के केंद्र तक ना पहुंच पाए। शायद जितनी कोशिश, जितना पानी, जितनी लाठियां, जितनी गिरफ्तारियां, इन लोगों को रोकने में खर्च की गई, उसका आधा फीसदी भी अगर मोदी सरकार ने इनके दुख दर्द को सुनने में खर्च किया होता तो आज नज़ारा कुछ दूसरा ही होता। लेकिन जो रिपोर्टें हमारे पास आई हैं, जिनको हम आपके साथ अभी शेयर करेंगे, आप देखिए कि किस तरह से किसानों ने जमकर मुकाबला किया। उधर से पानी बरसाया जा रहा था और इधर किसान कह रहे थे, मोदी सरकार, हम आपसे बात करने आए हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य के बारे में। हम बात करने आए हैं कि खेती करना किस तरह से मुश्किल होता जा रहा है और आपके जो तीन कानून हैं वह हमें जिंदा रहने को छोड़ नहीं रहे। और ध्यान देने की बात यह है कि ये तमाम किसान उन राज्यों से हैं जहां खेती और जहां किसानी बेहद समृद्ध मानी जाती है। ग्रीन बेल्ट का पूरा का पूरा ये इलाका रहा है जहां खेती और खेती में जो तमाम नवीनतम प्रयोग हैं उन्हें किसानों ने भरपूर किया। इसलिए मोदी सरकार यह जो समझाना चाह रही है कि ये किसान दिमाग से पैदल हैं, इन्हें समझ नहीं आ रहा कि हम इनका भला कर रहे हैं, यह कहीं भी जमीन पर टिकता नहीं है। और इसके साथ-साथ पहली बार हुआ कि पूरे देश में जो निजी क्षेत्र के कर्मचारी हों या सरकारी क्षेत्र के कर्मचारी, उन्होंने भी हाथ मिलाया किसानों के साथ। 26 और 27 को देशव्यापी हड़ताल का आह्वान किया गया। इनकी मांगों पर हम चर्चा करेंगे। इससे पहले देखिए अलग-अलग जगहों से जो रिपोर्टें हमारे पास पहुंची हैं उन्हें।
यार ये सरकारें प्रजातंत्र में लोगों की चुनी हुई सरकार अगर लाठी डंडे से लोगों को दबाएगी तो ये तो प्रजातंत्र का गला घोटने वाली बात है। ये किसानों के साथ घोर अन्याय है। हम खट्टर सरकार और मोदी सरकार को चेतावनी दे रहे हैं, किसान उनमें इतना दम नहीं है। किसान धरती का दुनिया का अन्न पैदा करने वाला किसान अन्नदाता आज सड़कों पे लाठी डंडे और अथरू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं। किसान को भिखमंगा बना के सड़क पे टपरीवास की तरह फिरा दिया है।
ये जो बिल लाया गया है ये भी एक राजनीति ही है, कॉरपोरेट्स की राजनीति है, उनके दलालों की राजनीति है, जो देश की खेती को, देश की खाद्य सुरक्षा को, आत्मनिर्भरता को कुचलने वाला है, तोड़ने वाला है। तो निश्चित तौर पे इसके खिलाफ जो आंदोलन है, लाखों किसान जब निकल रहे हैं आप, तो इन तमाम को क्यों रोका जा रहा है?
आइए देखते हैं कि देश के किसान क्या मांग कर रहे हैं, आखिर वे क्यों लड़ने, भिड़ने और दिल्ली पहुंचने पर इतने ज्यादा आमादा थे और क्यों तमाम सरकारें, खास तौर से हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सरकारें, उन्हें बर्बरता से रोकने पर उतारू थीं। उनकी मांग है कि एम एस स्वामीनाथन की जो सिफारिश थी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP जो उनकी उपज पर लागत है उसका कम से कम उससे अधिक 50 फीसदी हो। इस मांग को लेकर वे आए। वे इस मांग को लेकर आए हैं कि कर्जा माफ हो। वे इस मांग को लेकर आए हैं कि मोदी सरकार ने तीन कानून, तीन कृषि कानून जो उनके लिए लागू किए, उन्हें वह तुरंत वापस लें, क्योंकि यह उन्हें न्यूनतम समर्थन मूल्य से तो बहुत दूर की बात है कि कॉरपोरेट लूट को खुली छूट देता है। यह बताता है कि किस तरह से उनकी फसल पर बड़ी-बड़ी कंपनियां अपना कब्जा कर सकती हैं। मंडी और MSP का जो एक कम से कम कवच उनके पास है, इस कवच को भी ये तीनों कानून ले लेते हैं। इन कानूनों के खिलाफ किसान सड़कों पर उतरे। और उधर मजदूर देखिए, मजदूरों की जो 10 केंद्रीय यूनियनें हैं और अनगिनत जो फेडरेशन हैं, वे सब सामने आए हैं और वे मांग कर रहे हैं कि सरकार ने जो श्रम कानून में तब्दीली की है, उस तब्दीली को वे बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यह तब्दीली उन्हें ठेकेदारी प्रथा में ढकेल रही है। यह तब्दीली उनके श्रम के बुनियादी गरिमा को वंचित कर रही है। यह तब्दीली जो मोदी सरकार कह रहे हैं कि श्रम सुधार कानून है, दरअसल यह श्रमिक उत्पीड़न कानूनों में तब्दील हो रहे हैं। यह निजीकरण को बढ़ावा दे रहे हैं। इन तमाम मांगों को लेकर इस समय देश के करीब 30 करोड़ लोग आंदोलनरत हैं। इस आंदोलन को रोकने के लिए तमाम राज्य सरकारों ने एस्मा जैसा कानून लागू किया है, जिसके तहत अगर कोई भी सरकारी अधिकारी, सरकारी कर्मचारी हड़ताल पे जाता है तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई पुलिस कर सकती है, सरकारें कर सकती हैं। आखिर ये जो बुनियादी मांगे हैं, इनको सुनने से भी ये सरकारें क्यों गुरेज कर रही हैं? शायद संविधान दिवस पर यह सबसे बड़ा सवाल इस देश के सामने है। यानी आप नज़ारा देखिए, जो नज़ारा दिखाई दे रहा है इस समय, जो किसान खेती करता है, अन्नदाता है, जो मजदूर खेती पे काम करता है, वह मांग कर रहा है मोदी सरकार से कि आप हमारी बात सुनें। इस समय देश का जो श्रमिक है, जो मिलों में काम करते हैं, फैक्ट्रियों में काम करते हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियों में काम करते हैं, रेलवे में काम करते हैं, बिजली घरों में काम करते हैं, वे सब मजदूर मांग कर रहे हैं कि आप अपने कानूनों के ज़रिए, बदलावों के ज़रिए हमारी बुनियादी सुरक्षा हमसे छीन रहे हैं और ऐसा आप ना करें। देश का संविधान आपको यह अधिकार देता है कि आप अपनी चुनी हुई सरकार से यह मांग कर सकें।
लेकिन इसे रोकने के लिए जो पूरी की पूरी कवायद आज देश की राजधानी सहित देश के तमाम और इलाकों में देखने को मिली, उससे साफ है कि संविधान के बरक्स जो इमरजेंसी का खतरा हमारे सामने पिछले लंबे समय से बना हुआ है, वह सड़कों पर सरकारें उतार रही हैं। इसी के साथ साथ देश के नौजवान भी और ख़ास तौर से देश की लड़कियां एक अलग ढंग की मांग कर रही हैं। वह भी संविधान के अंदर ही मांग है उनकी। उनका कहना है कि लव जेहाद के नाम पर सरकारें जिस तरह का कानून ला रही हैं, अध्यादेश ला रही हैं, वह उनके फंडामेंटल राइट का उल्लंघन है, वह उनके बुनियादी अधिकार का उल्लंघन है। इसलिए उन्होंने लव आज़ाद करके एक अभियान चलाया है। इस अभियान में भी वह संविधान को बचाने की मांग कर रही हैं। आज संविधान दिवस पर बहुत ज़रूरी है यह बात करना कि संविधान को बचाने की जो ताकतें हैं वे कौन सी हैं, वे क्या मांग उठा रही हैं। वे उठा रही हैं जिंदा रहने के अपने अधिकार की मांग, वे उठा रही हैं डिसेंट की आवाज़ को उठाने की मांग, वे मांग उठा रही हैं कि हमें इस लोकतंत्र में संगठित होने, असेंबल होने और आवाज़ उठाने का अधिकार है। इस अधिकार की गारंटी होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात, हमें चुनाव की गारंटी भी होनी चाहिए, जिसमें जिस तरह से पूरा का पूरा माहौल बनाया गया है उससे ऐसा लगता है कि एक ही आदेश तमाम अधिकारों को निषेध कर रहा है। और शायद संविधान दिवस के दिन इन तमाम मांगों का इतने बड़े पैमाने पर उठना यह बताता है कि संविधान को जिंदा रखने वाली ताकतें इस देश में इस समय बेहद मजबूत हैं। एक बात और गौर करने की है, 2014 से जब तक प्रधानमंत्री narendra modi ने सत्ता संभाली है तब से यह पांचवा बड़ा मौका है जब बड़े पैमाने पर लोग जमीन पर उतरे हैं, किसान और मजदूर सड़कों पर उतरे हैं। और तब से लेकर अब तक एक संदेश बहुत साफ जा रहा है कि वे मैदान छोड़ने वाले नहीं हैं, वे खेती करना चाहते हैं, वे मजदूरी करना चाहते हैं, वे देश के विकास की गारंटी करना चाहते हैं। और देश के विकास की गारंटी बिना भारतीय नागरिकों की अधिकारों की गारंटी के साथ नहीं हो सकती। और शायद यही बुनियाद है हमारे संविधान की। इस क्रम में बर्तोल्ट ब्रेख्त की एक पंक्ति याद आती है, जो लड़ता है वह हार भी सकता है। जो लड़ता है वह हार भी सकता है, जो लड़ता ही नहीं वह तो पहले ही हारा हुआ है। और भारत के ये नागरिक जो आज सड़कों पे उतरे हुए हैं, वे निश्चित तौर पर हारे हुए नहीं हैं, वे संविधान को जिताने की लड़ाई में उतरे हुए हैं। शुक्रिया।